जिस व्यक्ति का बुरा समय चंग आओ, ना लक्षमी घर में आ रही हो, रोग बिमारी पढ़े हुए हो, कोई तकलीप ही तकलीप आ रही हो, बहुत कश्ट मैसु सोड़ा हो, परिवार में शान्ती रत्ती भल की ना हो, तो कितना सुन्दर कहा, एक लोटा पानी लीजिए, तो थोड़ा सा दुखड़ा उस कलश में डाल लीजिए और जिस व्यक्ति का समय घर बढ़ चल रहा हो, लक्षमी नहीं आ रही हो, बिमारियां बनी होई हो, दुख हो, तकलीप हो, घष्प हो, बस बोड़ो पानी को लेकर जाओ, जिस व्यक्ति को ज़्यादा घष्प हो, और पानी लिजाकर संकर जी के ऊपर चड़ा जाएगा, और जब शिवजी पे जल चड़ जाएगा, वो पाच जो पत्ते आपने पीपल के डाले हैं, उस पीपल के पत्ते को उठाकर वापिस अपर जल का सीचन कर लीजिए, आप तो तीन दिन में अंकर वालूम पड़ जाएग शरीर में विकार बहुत तस्तुत्तन हो रहा है, पीपल के पत्ते की, पाच पत्ते पीपल के खाली के अंदर रखो, और उस पे भोजन करो संकर जी का कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर प्रारम करो, पंद्रा से बीस मिनिट लगते हैं मारे टेबलेट खाने की शरीर सिवाय नमस्तु भ्याम हरहर महादेव, दोस्तों कार्टिक मास्क की अश्टमी तिथी का दिन आ गया है, यह दिन बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि पहले तो कार्टिक मास्क का अतिप्रिय मैना चल रहा है, और यह अश्टमी कोई सालहराण अश्टमी नहीं है, यह अश्टमी अहुई अश्टमी का दिन है, इस दिन अहुई माता की पूजा की जाती है, संतान की सुख सम्रद्धी के लिए अहुई अश्टमी का ब्रत रखा जाता है, इस दिन अहुई माता की पूजा करने से वह हमें सुख सम्रद्धी और संतान की लंबी आयू, तरक् करती हैं दोस्तों इस दिन महादेब और अहुई माता की पूजा कन्य से बड़ा ही लाप प्राप्त होता है और यदि आपके हां अहुई माता की तस्वीर नहीं है तो आप बाजार से ले लें बाजार में आसाने से अहुई माता की तस्वीर मिल जाती है इस ब्रत को कन्य से सं संतान के लिए ही बित रखा जाता है दोस्तों यदि आपके आप अवी माता की तस्वीं नहीं है तो आप माता पारवती का पूजन भी कर सकते हैं इस दिन उनके प्रिय पुत्त्र भगवान गनिश जी का भी पूजन कन्ना अत्री सुब माना जाता है और यदी आप चाहते हैं आपके संतान के जीवान में सुक समरद्धी लंबी आयू बनी रहे तो आप बताएगे कुछ उपाए मैंसे एक उपाए कर सकते हैं पहला उपाए बहुत ही छोटा सा वह आसान है आपको गाय का दूद लेना है आपको गाय का कच्चा ही दूद लेना है और उसका ही प्रियोक करना है आपको जितना भी दूद मिले एक कटोरी दूद मिल जाए या एक चमच आपको उस दूद को ले जाकर सिबलिंग के पास सिबलिंग का अविशे करना है और यदि आपके घर में सिबिलिंग नहीं है तो यह कार आप मंद्र जाकर भी कर सकते हैं सिबिलिंग का अवीश्य करके जल समर्पित कर दें उसके बाद जैसी आप पूजा बिदी बिदान से करते हैं उस प्रकार आप बिदी बिदान से पूजा कर लें ऐसा करनेंजने से माता पारवती पिसन होती हैं और संतान सुख का आसिरवाद देती हैं दोस्तों दूसरा उपाई एक सपेथफूल का उपाई है यह उपाette आपका अहोई अश्टमी के दिन ही करना है आपको एक सपेथफूल अहोई माता को अर्पित करना है और बिदिवत पूजा कर लेनी है ऐसा करने से संतान के सुखी जीवन का आसिजबाद माता प्रदान करती है आंगे वीडियो में गुरुजी द्वारा पीपल के पत्तों का भी उपाय बताया गया है जो आप इस दिन कर सकते हैं दोस्तों हम आसा करते हैं आपको यह उपाय समझ आ गए होंगे यदि उपाय में कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं ऐसी ही वीडियो देखने बास सुनने के लिए हमारे साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें